जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि Saudi, Dubai, Kuwait, Qatar, Oman कहाँ से आएँ, कौन से ऑफिस से आएँ, कौन से एजेंट से आएँ, कहाँ से आएँ जो अच्छी सैलरी मिले और अच्छा काम मिले और यहाँ पे मेरे दो साल बर्बाद ना हो। आप यहाँ पे फंस जाते हो, आपके दो साल बर्बाद हो जाते हैं, क्या गलती करते हो आप? तो दोस्तों, आज के वीडियो में इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ बात करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि आप कहाँ से आएँ जो आपके यहाँ, आपके आने के बाद यहाँ पे आपको सैलरी भी अच्छी मिले, काम भी अच्छा मिले और आपके दो साल बर्बाद ना हो। गलती क्या करते हो आप, ये भी कुछ बताते हैं आपको, कौन सी गलती आप कहाँ पे करते हो जिससे आपको ये दिक्कतें उठानी पड़ जाती हैं। ठीक है, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं आपको step by step full process. Video को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि बहुत ही काम का वीडियो होने वाला है। कुछ मेन पॉइंट्स आपके सामने रखने वाला हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट। किस ऑफिस से आपको आना चाहिए, क्या एजेंट से आना चाहिए, कौन से ऑफिस से आना चाहिए, ऑफिस कैसा होना चाहिए आपके आने के लिए जो आपको यहाँ पे फंसाए ना, आपकी सैलरी, काम, आपका सब कुछ यहाँ पे अच्छा मिले। चलिए बने रहिए हमारे साथ Gulf Knowledge Vlog में, मैं हूँ देशराज। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताता दें कि आप गलती कहाँ पे करते हो, आप कहाँ पे गलती करते हो जो आपको यहाँ पे आके फंसना पड़ता है। सबसे पहली गलती जो आप करते हो, जो आप एजेंट से मिलते हो, और दूसरी गलती आप करते हो जो एजेंट के हाथ में पासपोर्ट दे देते हो, मेरा visa लगवा देना, मेरे को ये काम करना है। ठीक है, तो आप सोच रहे हो कि जब एजेंट को पासपोर्ट ना दे, एजेंट से काम ना करवाए तो कहाँ से visa लें। दोस्त, बहुत से ऑफिस पड़े हुए हैं जो बहुत सारा काम करते हैं, जो वहाँ पे भी आपको टेंशन नहीं और यहाँ पे काम, यहाँ पे आने के बाद भी आपको टेंशन नहीं। तो फिर आप फिर एक सवाल करोगे आपके, मतलब ये ऑफिस तो मेरे यहाँ से पचास किलोमीटर दूर है, साठ किलोमीटर दूर है, सौ किलोमीटर दूर है, कहाँ से कैसे जाएँ। तो आपको बता देते हैं, आपकी चार दिन की मेहनत में आपके यहाँ के दो साल संवर सकते हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, थोड़ी सी मेहनत वहाँ पे कर लीजिए, कोई बात नहीं। मैं बोलता हूँ यहाँ पे आप एजेंट से करवा रहे हैं, आप ये मत सोचिए कि मेरे आज चार आदमी हो रहे हैं वो सब एजेंट से करवा रहे हैं, मैं भी एजेंट से करवाऊँ, तो ये सब कोशिश करिए, ये सब मत करिए। कोशिश करिए कि चार आदमी जो और हैं वो भी ऑफिस से काम करवा लें, क्योंकि उसमें दो फायदे आपके हो जाते हैं। पहले फ़ायदा होता है कि आपका वहाँ पे पैसा कम लगता है। अगर एजेंट आपसे एक लाख ले रहा तो उस अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार में कर देगा ऑफिस वाला, अच्छा ऑफिस वाला लेगा तो उससे भी कम में कर देगा। ठीक है, और दूसरी बात, यहाँ पे आने के बाद आपको जो काम वो बताएगा वो काम आपको फिट मिलना मिल, मिलेगा ही मिलेगा। सैलरी जो बोलेगा वो सैलरी आपको मिलेगी मिलेगी। ठीक है, ये काम होता है। और दूसरी बात ये है कि जो आप सोचेंगे ऑफिस, आपके मन में एक सवाल और आ रहा होगा कि भाई कौन सा ऑफिस अच्छा होता है, कैसे मालूम करें। तो देखिए, सबसे मेन पॉइंट आप बता देता हूँ आपको, बहुत से ऑफिस हैं, तो सबसे पहला काम ऑफिस का क्या होता है, आप क्या देखें ऑफिस में जो आपको अच्छा लगे हो। तो सबसे पहला काम ये देखें कि ऑफिस में काम कितना है उसके पास, क्योंकि जितना काम ऑफिस वाले के पास होता है समझ लीजिए उतना ही अच्छा काम वो करता है। एक कहावत कही थी हमारे गुरु ने कि काम उसी को दो जो बिजी हो, क्योंकि खाली बैठा इंसान वो खाली इसलिए बैठता है क्योंकि हर इंसान को मालूम होता है कि वो काम अच्छा नहीं करता।
ठीक है, तो काम उसी को दो जो बिजी हो, जो जितना बिजी होगा उतना ही अच्छा काम करता होगा। तो इसी उसी ऑफिस को काम दो जो आपको लगे कि हाँ इसके पास बहुत सारे काम है, दस पचास पासपोर्ट इसके पास पड़े रहते हैं। तो ये ऑफिस तलाशो, ये सबसे मेन पॉइंट है, क्योंकि ये आप ढूंढ लोगे ना तो आपको आने में कोई दिक्कत नहीं होगी और यहाँ पे काम में भी कोई दिक्कत नहीं होगी, आपके टाइम भी बर्बाद नहीं होगा आपका। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो आप थोड़ा ध्यान करिए, थोड़ा एक कोई ऑफिस तलाशिए अच्छा, उस ऑफिस को काम दीजिए। एजेंट को काम देने में क्या होता है, एजेंट से आपको आसान तो पड़ जाता है, आपको जहाँ पे रहते हो वहाँ पे आपको एजेंट मिल जाते हैं हर गाँव में, कहीं भी आप गाँव में रहो तो आपके गाँव में एजेंट मिल जाते हैं। तो एजेंट पे काम देने में वो आपसे पैसा तो ज़्यादा लेता ही, और एजेंट क्या करता है, एजेंट कुछ ऑफिस से कांटेक्ट होता है उसका, दो चार ऑफिस पांच ऑफिस से कांटेक्ट होता है, तो वहाँ से ऑफिस वाले उसको visa देते हैं उसको, या फ़ोन करके बोलते हैं कि भाई मेरे पास दस visa पड़े हैं, पाँच लेबर के पाँच driver के, तो ये वीजे पे मेरे को आदमी चाहिए। तो एजेंट क्या करता है, गाँव में ढूंढना चालू कर देता है आदमी। ठीक है, तो आपके जैसे हमारे जैसे आदमी मिल जाते हैं उसमें, तो उनसे बात कर लेते तो वो सोच, वो बोलता है उनसे ठीक है मेरे पास ऐसा ऐसा visa पड़ा है और मैं आपको ये काम में भेज दूंगा। तो आप क्या सोचते हैं, अगर दस वीजे उसके पास पड़े हुए हैं, पांच लेबर के पांच driver के, और आपको प्लम्बर में आना है तो क्या करेगा, उसका visa ही नहीं है, तो क्या करेगा, आप सीधी सी बात है कोई visa चिपका के उसमें आपको भेज देगा यहाँ पे। और यहाँ पे आने के बाद आप क्या बोलोगे, मेरे को फंसा दिया, मेरे दो साल बर्बाद हो गए। तो ये गलती बिल्कुल मत करिए, ठीक, ठीक है, थोड़ा सा कोशिश करिए, थोड़ी मेहनत करिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपको दो चार दिन लेट होता है, दो चार दस दिन महीना खान में बोलता हूँ लेट होता है, मगर वो दस दिन पंद्रह दिन एक महीना आपके लिए यहाँ के दो साल आपके लिए सुधार सकता है। ये चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखिए। कोई ऑफिस तलाशी अपने आसपास में, सिटी में ऑफिस तलाशी। आप लखनऊ में रहते हो, लखनऊ में बहुत सारे ऑफिस हैं भाई, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, उसमें बहुत सारे ऑफिस हैं। हमारे देश की राजधानी, भारत की राजधानी दिल्ली में देखिए, वहाँ पे बहुत सारे ऑफिस हैं। आर्थिक राजधानी मुंबई में बहुत सारे ऑफिस मिल जाएंगे आपको। ठीक है, तो ये सब बड़े बड़े ऑफिस यहाँ पे पड़े हुए हैं। अच्छे अच्छे किसी अच्छा ऑफिस तलाशिए और अच्छे ऑफिस से काम करोगे और बिंदास यहाँ पे आइए। ठीक है, अच्छा काम मिलेगा यहाँ पे, अच्छी सैलरी मिलेगी, आपको किसी प्रकार की टेंशन नहीं होगी। दोस्तों एक चीज़ और बता एक, एक चीज़ और बता देते हैं आपको, जो लोग बोलते हैं कि यहाँ पे Saudi arab में यहाँ गलत होता है, यहाँ पे दूसरा काम वहाँ बोलते हैं, यहाँ पे दूसरा काम फंसा देते हैं, तो आपको बताते हैं देखिए यहाँ पे नहीं होता कुछ। यहाँ पे अगर सऊदी कफील है, अगर वो आपको बुलाता है, आपको कोई visa देता है, तो वो जो काम उसके पास होगा उसी काम में आपको उस ऑफिस वाले को बताएगा। तो चोर ऑफिस वाले होते हैं, ये मसला यहाँ का कुछ नहीं है, वो चोर ऑफिस वाले होते हैं जो वहाँ पे आदमी सिर्फ पकड़ने के लिए, वो आदमी वहाँ से पकड़ने के लिए ऐसा काम करते हैं। ठीक है, कि आदमी मेरे को मेरे पास आए, मैं उससे कमाऊँ, कमाने के लिए वो ऐसा काम कर देते हैं। यहाँ पे कोई गलत नहीं होता, यहाँ पे जो बोलेगा वो सैलरी जो बोलेगा, वो काम जो बोलेगा वो यहाँ पे मिलेगी मिलेगी, या प्राइवेट सेक्टर हो या कंपनी हो। तो किस में आपको आना चाहिए, किस में आपको आना चाहिए, प्राइवेट सेक्टर में आना चाहिए या कंपनी में आना चाहिए? तो देखिए मेरे ख्याल से मेरी जो सलाह रहेगी, आप ज़्यादातर कोशिश करके कंपनी में आइए, प्राइवेट सेक्टर में आने की कोशिश मत करिए बिल्कुल, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में क्या होता है, ठेकेदार वाला काम होता है। जो ठेकेदार का मतलब जैसे अपने यहाँ पे नहीं होता ठेकेदार, तो वो काम करवाता है। अगर उसको फ़ायदा चार पैसे का होगा तो आपको दो पैसा देगा, उसको फ़ायदा नहीं होगा तो आपको नहीं देगा। तो प्राइवेट सेक्टर भी प्राइवेट सेक्टर में भी यहाँ पे ऐसा ही होता है, ठीक है, कि अगर कफील को चार पैसे का फ़ायदा हो रहा तो आपको देगा, नहीं फ़ायदा हो रहा तो फिर चिल्लाएगा आपसे, आपको बोलेगा ये करो वो करो वो करो, तो आप उसमें परेशान हो जाते हो, ठीक है। तो उससे अच्छा है कि कंपनी का visa तलाशिए, ढंग के कंपनी के वीज़े में आइए, क्योंकि कंपनी में क्या रूल होता है, ये तो सही बात है कंपनी में कि कभी कभार सैलरी लेट हो जाती है, दस दिन पंद्रह दिन कभी एक महीना लेट हो गई, मगर उसमें काम के लिए आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं डालेगा कि आप ये काम करिए, नहीं ऐसा नहीं ऐसा करिए ऐसा नहीं, कुछ नहीं होगा। बिंदास काम होता है कंपनी का। अगर उसमें बैठना भी पड़ जाएगा तो आपकी सैलरी चालू रहती है। निन्यानवे परसेंट कंपनी में ऐसा होता है, एक आध परसेंट कभी बहुत से केस में सुना हो जो कंपनी पैसा वैसा लेके भाग जाती है, नहीं तो नहीं होता। बहुत एकदम इत्मीनान से काम होता है यहाँ पे, ढंग से काम भी करती है कंपनी, पैसा भी सैलरी भी देती है, ओवर टाइम भी उसमें मिलती है, सारे काम होते हैं। और कंपनी के भी एक चीज़ आपको बहुत बता देते हैं, कंपनी के वीज़े बहुत कम आपने देखे होंगे जो मिलते हैं वहाँ पे, ठीक है। क्यों क्यों नहीं मिलते? क्योंकि कंपनी का काम इतना अच्छा होता है कि आदमी बहुत जल्दी पकड़ता है कंपनी का visa. और जो लोग जानते हैं कंपनी के बारे में वो प्राइवेट सेक्टर में कभी आएंगे नहीं, वो कंपनी का ही visa पकड़ेंगे। तो आप भी कोशिश करिए कंपनी का ही visa मिले, जहाँ तक हो, ड्राइवर को हो, इलेक्ट्रीशियन हो, प्लम्बर हो, लेबर हो, कोई भी काम का हो, कंपनी का हो, ये सोचिए, ढूंढिए। ऑफिस अच्छा होगा तो आपको काम भी अच्छा दिलाएगा, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। और आपको आपको रास्ता बता ही दिया हूँ कि अगर आप ऑफिस देखिए जिसके पास काम ज़्यादा हो, जो काम ज़्यादा करता हो, आप उसको काम दीजिए इस ऑफिस से। किसी ऑफिस का नाम नहीं लूँगा मैं इसमें, क्योंकि ऐसा ऑफिस का नाम लूँगा तो होगा कि प्रमोशन कर रहे हो ऑफिस का, तो मैं किसी ऑफिस का नाम नहीं लूँगा। और बिल्कुल ये बताऊँगा कि जिसके पास काम ज़्यादा हो उसी को काम दीजिए, क्योंकि वो काम आपका अच्छा करेगा, ठीक है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और कोई इससे रिलेटेड कोई सवाल आपके मन में हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों विदेश में लोगों को भेजने में सबसे अहम भूमिका निभाते हैं एजेंट, ठीक है। और विदेश में लोगों को फंसाने में भी सबसे अहम भूमिका एजेंट की ही होती है, ऑफिस वाले की नहीं होती, क्योंकि उनका उसी ऑफिस से कॉन्टेक्ट रहता है जिनके पास visa यहाँ से जाते हैं और उनके पास आदमी नहीं मिलते। और यहाँ भी ऐसा होता है कि कुछ आदमी हैं सऊदी, कुछ जिनको आदमी नहीं मिलते तो वो ऐसे ही ऑफिस को visa देते हैं जिनके पास बहुत सारे एजेंट लगे हुए हैं, और वो, वो वीज़े पे आदमी पकड़ के यहाँ पे भेज देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे होते हैं और ऑफिस भी ऐसे होते हैं। तो ऐसे ऑफिस से, ऐसे एजेंट से मिलने से अच्छा है कोई ढंग का ऑफिस ढूंढिए आप, वहाँ से visa लीजिए। दोस्तों एक छोटा सवाल है, आप खुद सोचिए अपने दिमाग से कि अगर किसी ऑफिस को आदमी मिल रहे होते, ठीक है, तो वो कोई एजेंट नहीं रखता, और जिस ऑफिस के पास काम ज़्यादा होता है तो उसे एजेंट रखने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उसके पास इतने पासपोर्ट पहले से ही पड़े होते हैं कि उसे एजेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती। Visa आते हैं, वो स्टाम्प कर देता है, भेज देता है आदमी, क्योंकि उसका काम अच्छा होता है, इसलिए लो, लोग जानते हैं उसे और उसका काम चलता है। दोस्तों जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि हर वीडियो की हर, हर वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Gulf Knowledge Vlog. चलिए आज के लिए दीजिए इजाज़त, करते हैं अलविदा, जय हिंद।